वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी लेटेस अबडेट्स पाने के लिए पहला आइकन दबाना ना भूलें बिग बोस के 13 सीजन का आगाज 29 सितंबर को होने जा रहा है शोशल मेडिया पर बिग बोस 13 के घर के इंसाइट दस्वीरे सामने आई है इस बार बिग बोस हाउस के एंटर्स गेट को बीबी शोप दिया गया है जिसे ग्रीन प्रांड से डेकरेट किया गया एंटर्स गेट को दिया गया लुग काफी वाइबरेट है इस बार बिग बोस हाउस में ब्राइट करस और लाइट इंटिरियर को काफी महत्व दिया गया है वहां की लिविंग रूम को परपर कलर से डेकरेट किया गया ओपन लिविंग रूम को मोर्डन बनाने के लिए एंटिंग शोपिस और फनीचर में सजाये गया घर में दिवारों पर वी ओ, थम अप, पेस आउट, वू आर यू जैसे से लिखे गए है बिग बोस बीनर बनने के में किचन की कितनी भूमिका होती है इसे शिलपा शिंदे और तीपी का ककड़ अब्रेहम ने बताया किचन को भी वाइबरेट लुक दिया गया बिग बोस 13 का बैटरूम कुछ इस तरह दिखेगा काफी शानदार इस बार घर में एनिमल और वक जादा नजर आता है घर का इंटेरियर में ग्रीन और परपर कल जादे जगह दी गई है इस बार बिग बोस का सेट मुंबई की फिल्म सिटी में बनाया गया है इससे पहले सीजन का सेट गोरे गाओं में था इस बार देखना होगा कि किचन में कौन दिखेगा सीजन का किसका ददवा जादा होगा किचन में पिछले दोनों ही सीजन में विनर ने किचन में काम करते दश्कों का ध्यान अपनी और खीता था शिलपाशिंदे टिपिका गकड़ की किचन की स्टेटेजी हिट रहे थी दोनों ही शो में विनर है चुकी है बिंग बोस हाउस में हर जगे बिंग बोस की आँग बनी गुए ताकि कंटेंसेट को पता चले कि बिंग बोस की नज़र उन पर हर वक्त बनी गुई है बोली लेक से आर्टिक रिपोर्ट